Welcome student, इस नई वीडियो में हम पढ़ेंगे PRONOUN और इसके काइंड्स। लेकिन उसके पहले मैं आपको बता दूं कि नाउन और ग्रामर से जुड़ी हुई कुछ और वीडियोस के लिए आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए हुए लिंक को क्लिक कर सकते हैं। तो PRONOUN और इसके काइंड्स पढ़ने के पहले मैं आपको बता दूं कि PRONOUN का यूज़ हम वहाँ-वहाँ करते हैं जहाँ-जहाँ हम नाउन का यूज़ करते हैं, क्योंकि PRONOUN नाउन की जगह पर क्लास काम आता है। PRONOUN नाउन को रिप्लेस करता है। तो जहाँ जहाँ हम नाउन को यूज़ करते हैं वहाँ वहाँ हम PRONOUN को यूज़ कर सकते हैं, एक दो जगह को छोड़कर। अब वो कौन सी जगह है वो मैं आपको बाद में बताऊंगी जब उनका वक्त आएगा तब। तो फिलहाल हम इसके काइंड्स पर कॉन्सेंट्रेट करते हैं। Personal pronoun, possessive pronoun, indefinite pronoun और डेमोन्स्ट्रेटिव PRONOUN, ये चार काइंड आज हम पढ़ेंगे। पर्सनल PRONOUN हमारे लिए सबसे इजी हैं और जब भी हम PRONOUN की डेफिनेशन लिखते हैं तो उसके एग्जाम्पल में हम उसके काइंड जब लिखने होते हैं तो पर्सनल PRONOUN के काइंड ही लिखते हैं और वो हैं ही, she, it, दे। हालांकि हमें ये जानना बहुत ज़रूरी है कि ये भी तीन पर्सन में डिफाइन है, तो इसकी एक अलग वीडियो मैं अलग से बनाऊंगी, पूरी वीडियो। फिलहाल इतना जानना काफ़ी है कि पर्सनल PRONOUN हमारी किसी एक स्पेसिफिक चीज़ को आइडेंटिफाई करता है, किसी पर्सन का नाम होता है या किसी, अ, पर्सन को डिफाइन करता हुआ जब कोई नाम होता है और उसे हमें रिप्लेस करना होता है तब हम इस PRONOUN का यूज़ करते हैं। दूसरा PRONOUN पॉजेसिव PRONOUN है। पॉजेसिव का मतलब होता है किसी भी चीज़ पर अपना हक रखना, तो ये एक ऑनरशिप का फीलिंग देता है। ऐसा नाउन जिसमें ऑनरशिप की बात आती है, तो ऐसा PRONOUN जिसमें ऑनरशिप की बात आती है, किसी नाउन पर ऑनरशिप जब हम जताते हैं, ऑनरशिप ऑफ अ नाउन, तब हमें पॉजेसिव PRONOUN का यूज करना होता है। जैसे कि माय, आर, योर और ऐसे हर वो PRONOUN, जैसे कि, अ, ही से हुआ हिज, शी के लिए हर, दे के लिए देयर। तो ये सारे पॉजेसिव PRONOUN के हैं। एक और PRONOUN है जो इंडिपेंडेंट पॉजेसिव PRONOUN होता है, इसको हम यहीं पर अलग से मार्क कर लेते हैं। यह है इंडिपेंडेंट, इंडिपेंडेंट पॉजेसिव PRONOUN। ये भी पोजेशन तो रखता है लेकिन इसका फॉर्म अलग होता है। जैसे माई का माइन होता है, आर का आर्स, योर का योर्स, हिज का हिज, हर का हर्स और देयर का देयर्स। तो ये भी पॉजेसिव PRONOUN की ही श्रेणी है, हमें इसको थोड़ा सा अलग से ध्यान रखना पड़ेगा आपको। तीसरा जो हमारा काइंड है आज का वो है पर्सनल PRONOUN का इनडेफिनिट टाइप। इनडेफिनिट PRONOUN वो होते हैं जो बिल्कुल भी नॉन पर्टिकुलर थिंग्स से जुड़े हुए हैं। नॉन पर्टिकुलर थिंग्स, इसको हम कुछ इस तरह से लिखते हैं, जहां पर भी हमें किसी भी ऐसी, अम, चीज के बदले में कोई शब्द लिखना है जो डिफाइन नहीं कर पा रहा है, जो पर्टिकुलर नहीं है, उसके लिए हमें इस प्रकार के PRONOUN का यूज करना होता है नॉन पर्टिकुलर थिंग्स के लिए। अब इसका एग्जाम्पल देखिए, एवरी, एवरी में हम जानते हैं बहुत सारी चीज़ें मिक्स हो ही जाती हैं। फ्यू, फिर आप देख ही सकते हैं एवरी के साथ में एवरी वन भी जोड़ सकते हैं हम। चलिए ऑल, सम, और ये सारी ऐसी चीज़ें हैं जिसमें कि हम जोड़ सकते हैं, जिसमें एनी भी आता है, नोबडी भी आता है। ये सारी चीज़ें मिलकर इनडेफिनिट PRONOUN को बनाती हैं। तो फोर्थ काइंड आज जो हम पढ़ने वाले हैं वो है डेमोन्स्ट्रेटिव PRONOUN। डेमोन्स्ट्रेशन का मतलब होता है किसी को डेमो देकर दिखाना। जैसे कि हमारे घर में हम आजकल हम लोग देखते हैं कि शॉप्स के बाहर डेमो डमी लगी हुई होती है, वो डेमोन्स्ट्रेट करती हैं आपको ड्रेसेस कैसी लग रही हैं। तो हर वो PRONOUN जो डेमो कर रहा है, जो किसी की तरफ इशारा कर रहा है, जो कि ऑलरेडी मेंशन्ड है, तो यहाँ पर मैं आपके लिए कीवर्ड लिख दूं कि already been mentioned, already been mention अगर कोई चीज़ है तो उसके लिए जो PRONOUN आएगा वो होगा डेमोन्स्ट्रेटिव PRONOUN। अब कैसे, अगर वो सिंगुलर है तो दिस और प्लूरल है तो दीज, और वो दूर की सिंगुलर है तो दैट, और दूर, दूर की प्लूरल है तो दोज। और इसमें एक वर्ड हम सच और जोड़ लेते हैं, ये भी डेमोन्स्ट्रेटिव PRONOUN आता है। तो उन चार के बाद में अब ये नए चार और हमारे पास में PRONOUN के काइंड्स हैं। PRONOUN, अम, जो अगला काइंड है वो है इंटेरोगेटिव। इंटेरोगेटिव का मतलब हमें पता है कि क्वेश्चन पूछना, तो they are posing a question, मतलब ये एक सेंटेंस के फ्रेम में होते हैं लेकिन उनको क्वेश्चन पूछते हुए, तो बट नेचुरल जो भी क्वेश्चन वर्ड्स हैं वो सारे PRONOUN में काउंट होंगे। आप लिख लीजिए हु, हुम, व्हाट, वाई, ये सारे जितने भी क्वेश्चन वर्ड्स हैं ये सारे उसी में काउंट होंगे। अगर मैं चाहूँ तो मैं पूछ पूरा लिख सकती हूँ, जैसे कि which ever, विच, मैंने हुम तो लिख ही दिया है, फिर हुम के साथ में हुम एवर, हु के साथ में हु एवर, ऐसे ये सारे जितने भी क्वेश्चन वर्ड्स हैं ये सारे इंटरोगेटिव PRONOUN में काम आते हैं। अब इसके साथ में है एक दूसरा, ये जो रिलेटिव PRONOUN है, इसके लिए हमें ध्यान रखना चाहिए कि ये एक ऐसा काइंड है PRONOUN का जो कि सेंटेंस को जोड़ता है या तो क्लॉज को जोड़ता है और फिर वो उसकी ज़्यादा इंफॉर्मेशन के लिए जोड़ता है। तो वो भी दो सेंटेंस को जब कनेक्ट करता है, जब वो क्लॉज को कनेक्ट करता है, जब वो फ्रेज को कनेक्ट करता है, तो वो उस जगह पे काम आता है जहाँ पर वो नाउन की जगह लेता है लेकिन इंफॉर्मेशन ज़्यादा देता है। तो वो भी उसमें भी ये सारे वही काम आते हैं जिसमें हु, हुम और what, why, whoever, whomever, whomever। इसके साथ में एक और रिलेटिव PRONOUN है जिसे हम दैट के नाम से करते हैं, जानते हैं। ये दैट भी उसी में काम में आता है। एक्चुअली जब हम पढ़ते हैं उस सेंटेंस को तब हमें देखकर पता चलता है कि ये इंटेरोगेटिव के लिए हु काम में आया है या रिलेटिव के लिए हु काम में आया है, क्योंकि जब ये जोड़ेगा तब हु, जब भी ये सारे जोड़ेंगे तब ये रिलेटिव PRONOUN होंगे, और जब ये क्वेश्चन को फ्रेम करेंगे मतलब उन, उस सेंटेंस के पीछे क्वेश्चन मार्क होगा तब ये इंटरोगेटिव PRONOUN होंगे। तो ये इन दोनों का बेसिक डिफरेंस है, लेकिन ये हैं PRONOUN। जिस तरह से इंटेरोगेटिव और रिलेटिव ये दो PRONOUN हमें देखने के बाद में और समझने के बाद में पता चलता है कि किस तरह से काम करते हैं और किस तरह से डिफरेंशिएट होते हैं, उसी तरह से अगले दोनों जो PRONOUN हैं वो भी उसी तरह से डिफाइन कर पाएँगे आप जब आप उन्हें अच्छी तरह से समझ लेंगे, क्योंकि इनकी पहचान बहुत आसान है लेकिन इन दोनों में अंतर कर पाना थोड़ा सा मुश्किल है। पहचान के लिए मैं आपको बता दूँ कि माई सेल्फ और आवर सेल्फ्स ये दो वर्ड हैं, इनमें सेल्फ और सेल्फ का PRONOUN सेल्फ जैसा लिखा हुआ है। तो हर वो शब्द जिसके पीछे myself, yourself, herself, himself ऐसा है या our self, them self ऐसा लिखा हुआ है, वो सारे इंटेंसिव या तो रिफ्लेक्सिव PRONOUN होंगे। यहाँ तक क्लियर है कि ये दोनों में ये एक ही कीवर्ड है या एक इससे पहचान होती है। अब इनका डिफरेंस अगर हमें करना है तो हमें ये पता करना पड़ेगा, हमें ये देखना पड़ेगा कि यहाँ पर इंटेंसिफाई क्या हो रहा है। मतलब इंटेंसिव PRONOUN अगर है तो वो जस्ट राइट आफ्टर नाउन, ये इसके तुरंत बाद में आएगा, नाउन के तुरंत बाद में ये आएगा और उसको एम्फेसाइज करेगा। जबकि रिफ्लेक्सिव PRONOUN में वो उसके बाद तो नहीं आएगा, लेकिन इसका होना ज़रूरी है। मैं आपको एक एग्जाम्पल बताती हूँ, उससे आपको और क्लियर हो जाएगा। एक एग्जाम्पल है I myself like to travel.
अब देखिए इसमें I myself like to travel, तो एम्फेसाइज कर रहा है ये my self आई को, और इसके जस्ट आफ्टर आ रहा है, जस्ट आफ्टर द नाउन, इस नाउन के जस्ट आफ्टर ये आ रहा है, नाउन या PRONOUN, तो आई के तुरंत बाद में my self आ रहा है, तो ये इसको इंटेंसिफाई कर रहा है, इसको एम्फेसाइज कर रहा है, तो ये इंटेंसिव PRONOUN है। दूसरा रीज़न ये भी है कि यदि इस सेंटेंस में से मैं my self हटा देती हूँ तो भी सेंटेंस वही मीनिंग दे रहा है, I like to travel and I myself like to travel. तो इंटेंसिव PRONOUN का मतलब यही होता है कि ऐसा PRONOUN जिसमें कि तुरंत, आ, उसके बाद में आता है, नाउन या PRONOUN के बाद में, रिफ्लेक्सिव PRONOUN आता है, प्लस जो कि उसके सेंटेंस के मीनिंग के लिए ज़रूरी नहीं होता है और साथ ही साथ वो उसको एम्फेसाइज करता है, तो ये इंटेंसिव PRONOUN कहे जाते हैं। जबकि रिफ्लेक्सिव PRONOUN में उसका यूज़ कहीं भी हो सकता है। जैसे they bought themselves a new car, हम एक नया सेंटेंस लिखते हैं, they bought themselves, themselves a new car, a new car. अभी देखिए यहाँ पर I myself like to travel और दे बॉट देमसेल्फ, यहाँ पर बीच में गैप भी है और ये सेल्फ देमसेल्व्स इसके लिए ज़रूरी भी है। तो इस तरह से हम दोनों में डिफ्रेंशिएट कर सकते हैं कि कौन सा सेंटेंस रिफ्लेक्सिव PRONOUN से जुड़ा हुआ है और कौन सा सब्जेक्ट इंटेंसिव PRONOUN के से जुड़ा हुआ है। तो ये थे PRONOUN एंड इट्स काइंड। ये आठ प्रकार के प्रोनाउंस होते हैं जो हमें पढ़ने और समझने होते हैं। अगर आपको ये वीडियो में कुछ भी प्रॉब्लम हो, कुछ भी समझ में नहीं आया हो, तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर कमेंट कीजिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसकी पहले की वीडियोस के लिंक दिए हुए हैं या आप हमारी प्लेलिस्ट में जाकर भी क्लिक कर सकते हैं। अगली वीडियो में हम पर्सनल PRONOUN को विस्तार से पढ़ेंगे और समझेंगे कि किस तरह से पर्सनल PRONOUN भी अलग-अलग तरीकों में समझी जा सकती है और पढ़ी जा सकती है। Till then, thank you.